नमस्कार प्यारे बच्चों, तो आइए शुरू करते हैं कक्षा-7 का उड़ान का विज्ञान का लेसन नंबर 8, पवन तूफान और चक्रवात। तो हमें सबसे पहले यहाँ पर कार्यपत्रक 1 दिया हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है, गतिशील वायु पवन कहलाती है, वायु दाब डालती है और पवन का वेग बढ़ने पर वायु का दाब घट जाता है। उपयुक्त आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। तो ये यहाँ लिखा हुआ है, बहती हुई हम जो वायु होती है, चलती हुई, उसको पवन कहते हैं। वायु जो होती है दाब डालती है और वायु का यानी पवन का वेग यानी उसकी स्पीड बढ़ने पर वायु का दब-, दाब घट जाता है। तो उपयुक्त आधार पर निम्न हमने प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यानी जब पवन का स्पीड बढ़ जाती है तो वायु का दबाव उस क्षेत्र में बढ़ जाता, घट जाता है। तो यहाँ लिखा हुआ है, पतंग उड़ाते समय पवन किस प्रकार सहायक होती है। तो प्यारे बच्चों, हम यहाँ लिखेंगे पवन की तेज गति के कारण पतंग के नीचे दबाव बढ़ता है। तो यहाँ कारण लिखना रह गया है कि कारण पतंग तेज नीचे, पतंग के नीचे दाब बढ़ता है, क्योंकि हवा जो है उसके नीचे वो जब उड़ रहा है तो नीचे से दबाव डालती है और ऊपर उसके दबाव और पतंग के ऊपर दबाव कम होने के कारण पतंग आसानी से उड़ जाता है। तो वस्तुएँ जिस तरफ दबाव कम होता है उस तरफ उड़ने लगती हैं। अगला क्वेश्चन लिखा है, साइकिल के ट्यूब, टायर की ट्यूब में बहुत अधिक हवा भर दे तो क्या होगा। तो ट्यूब के अंदर हवा के अधिक दबाव के कारण ट्यूब जो है वह फट जाएगी। तो हम यहाँ पर लिख देंगे ट्यूब फट जाएगी, ट्यूब फट जाएगी। तो ये इसका आंसर है, ट्यूब के अंदर हवा के अधिक दबाव के कारण ट्यूब फट जाएगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है, गै पवन की दिशा के अनुकूल साइकिल और नौका चलाना आसान क्यों होता है। तो प्यारे बच्चों, जिस तरफ हवा बह रही है उसी तरफ वह दबाव डालेगी। तो अगर इस, इसी दिशा में कोई वस्तु पड़ी है तो वह इसको उसी दिशा में बहा कर ले जाएगी, इस पर कम जोर लगेगा। अगर इसको हवा की उल्ट दिशा में लेकर जाना हो तो अधिक जोर लगेगा। तो इसका हम उत्तर लिख देंगे, जिस दिशा में वायु दबाव डालती है उसी यानी पवन की दिशा में वस्तुओं को चलाना आसान होता है। तो इसका शेष हम लिख देंगे आंसर प्रश्न वाला ही, इसीलिए पवन की दिशा के अनुकूल साइकिल और नौका चलाना आसान हो जाता है। क्यों हम यहाँ से काट देंगे। अब अगला क्वेश्चन है, कार्यपत्रक दो है, तुम्हारा मित्र जिस शहर में रहता है वहाँ तूफान बहुत अधिक बहुत होते हैं, तो तुम अपने मित्र को क्या क्या सावधानियाँ बरतने को कहोगे। यानी प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमें जब तूफान आता है तो तूफान से बचने के लिए हम क्या क्या सावधानियाँ बरत सकते हैं, इसके विषय में हमने अपने मित्र को सलाह देनी है। तो तूफान आने पर उसे निम्न सावधानियाँ बरतनी चाहिए। घर से बाहर न निकले, खिड़की के निकट ना बैठे, जरूरी सामान जैसे भोजन का कुछ दिन का प्रबंध अपने पास रखे, जैसे भोजन और साथ में पानी और भोजन और कुछ ईंधन जैसे हम यहाँ लिख सकते हैं, उसका प्रबंध अपने पास कुछ दिन के लिए ज़रूर रखें। बाहर जाते समय धातु की डंडी वाले छाते का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नंबर चार है, तो उसे जब घर से बाहर जाना हो तो छाते का जो धातु की डंडी लगी होती है उसका बिल्कुल प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस पर तड़ित यानी जो बिजली आसमान से गिरती है वह गिर सकती है। ऊंचे पेड़ के नीचे भी आश्रय नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऊंचे पेड़ों पर विद्युत अधिक गिरती है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यह आपका लेसन नंबर चार आठ तूफान, पवन तूफान और चक्रवात कंप्लीट हुआ है उड़ान का। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि आपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, जो इस चैनल पर नए हैं उन्होंने सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है और वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों में शेयर भी ज़रूर करना है। Thank you very much.